Hello friends, welcome to my channel. कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ आप सब लोग बहुत अच्छे होंगे और अपने घर में खुशहाल होंगे। और मैं हूँ आकांक्षा और आज है महाशिवरात्रि, तो अभी मैं और अंश मंदिर से होके आए हैं। काम जो था वो मैंने सारा कंप्लीट कर लिया था, लंच बना लिया था। लंच में सिर्फ सब्जी रोटी बनी थी और मैंने फास्ट नहीं रखा है, बस जल चढ़ाने गए थे, मतलब थोड़ा सा अच्छा लगता है बस इसीलिए।
और शिवरात्रि के दिन तो बहुत ही ज़्यादा विधिवत पूजा होती है, लेकिन हम लोगों के बस में नहीं है सब कुछ कर पाना। तो बस अगर सच्चे मन से भगवान को एक लोटा जल ही डाल दो ना तो मन को बहुत सुकून मिलता है। तो मंदिर से आने के बाद में फिर मैं यहाँ पे बना रही हूँ पराठे, मतलब आटा मैंने सुबह लगा के रखा था तो बस रोटियाँ बना दी थी और लंच बॉक्स में देने के लिए करेले की सब्ज़ी बनाई थी तो वो मैंने दे दिया था। बाकी आटा जो था वो मैंने रख दिया था क्योंकि मुझे बहुत मतलब देर हो रही थी, जल्दी से मंदिर जाना था। तो मैंने कहा चलो जो बचा हुआ है उसको मैं बाद में बना लूँगी। और आज जो है अंश की भी छुट्टी थी तो यहाँ पे मैं दो मतलब बड़े बड़े से मोटे मोटे से पराठे बना रही हूँ कि ज़्यादा ना बनाना पड़े। तो मतलब जितना आटा था उसके मैंने दो पराठे बना दिए, एक एक पराठा हम दोनों ने खा लिया। और रात में जो है मैंने बनाई थी पनीर की सब्ज़ी, तो वो रखी हुई है। अंश जो है करेले की सब्ज़ी नहीं खाता है तो दोनों मिला करके मतलब मैं खा लूँगी और उसको पनीर की सब्ज़ी दे दूँगी तो हो जाएगा हमारा। तो जब तक हमारा पराठा सेक रहा है तब तक आप देख लीजिए, ये मैंने रात में पनीर की सब्ज़ी बनाई थी और इसका कितना बढ़िया लुक आ रहा है, मतलब इतनी अच्छी सब्ज़ी बनी थी। अगर आप लोग कहेंगे तो मैं इसकी रेसिपी आप लोगों के साथ में शेयर कर दूँगी। बिल्कुल सिंपल तरीके से मैंने बनाई थी, कोई एक्स्ट्रा मतलब ना काजू ना मावा ना ही क्रीम, कुछ भी नहीं डाला इसके अंदर। सिंपल जो सब्ज़ी बनती है, लहसुन प्याज डाल करके अदरक डाल के, बस वैसे ही मैंने बनाई थी। बहुत ही अच्छा, मतलब स्वाद भी बहुत अच्छा आया था और लुक तो आप देख ही रहे हैं। तो यहाँ देखिए हमारे दोनों पराठे बनके तैयार हो गए हैं और अब मैं जो है प्लेट लगा दे रही हूँ। तो अंश को मैंने दे दिया था, वो करेला नहीं खाता है तो उसको मैंने सिर्फ सब्ज़ी के साथ दे दिया है, पनीर वाली सब्ज़ी के साथ। और इसके बाद मैं यहाँ पे ये अपनी प्लेट लगा रही हूँ, तो ये थोड़ी सी करेले की सब्ज़ी बची, बाकी मैंने लंच बॉक्स में दे दिया था। और मैं मतलब जो सुबह सब्ज़ी बनती है ना सूखी वाली, मैं बहुत ज़्यादा नहीं बनाती हूँ, थोड़ी सी बनाती हूँ कि बचे ना। अगर अब बच जाता है उसको फिर आप फेंको इधर उधर वेस्ट करो, उससे अच्छा कि जो है थोड़ा सा बनाओ खा के ख़त्म करो, वो ज़्यादा सही रहता है। तो जो सूखी सब्ज़ी बनती है वो मैं बहुत ही कम बनाती हूँ और ये तरी वाली जब बनाओ कोई भी सब्ज़ी तो ये तो थोड़ी बहुत बच जाती है, तो ये भी मैं और अंश ही खाते हैं, उसके पापा बिल्कुल भी नहीं खाते रखी हुई सब्ज़ी, तो इसीलिए मैं कम ही बनाती हूँ।
तो आइए फ्रेंड्स, आप लोग भी खा लीजिए और बहुत ही अच्छा लगता है ऐसे, मतलब ऐसी सब्ज़ी हो, पराठा हो या पूरी हो। और अभी यहाँ पे हो गया है अगला दिन। तो अगले दिन ये मैंने जो है मतलब सुबह के सारे काम ख़त्म कर लिए थे। उसके बाद दोपहर में मैंने ये सरसों का साग लिया था। तो सरसों का साग जो है ना मेरे घर में मतलब अंश के पापा नहीं खाते हैं, उनको इतना पसंद नहीं आता, उनको चने का साग अच्छा लगता है और जो सोया मेथी पालक का साग होता है वो अच्छा लगता है, लेकिन मुझे अच्छा लगता है। तो आज मैंने ये सरसों का साग ले लिया था दोपहर में। तो अभी मैं दोपहर में इसको साफ़ करके और बना रही हूँ। तो ये बिल्कुल सिंपल तरीके से मैं बना रही हूँ, कोई इसमें मतलब तामझाम नहीं होता है और बहुत ज़्यादा चीज़ें ज़रूरत भी नहीं पड़ती। तो जैसा मैं सोया मेथी का साग बनाती हूँ कि पहले अच्छे से धुल करके काट के और फिर उबाल के और लास्ट में जो है थोड़ा सा लहसुन और मिर्ची का तड़का लगा देते हैं। तो बस वैसे ही मैं बनाने वाली हूँ। तो मैंने यहाँ पे मतलब सोचा था कि मैं आप लोगों के साथ में रेसिपी शेयर करूँगी, लेकिन फिर जो है कोई और काम मैं करने लगी तो रेसिपी शूट नहीं हो पाई। तो बस जितना शूट हो पाया था वो मैं आप लोगों के साथ में शेयर कर रही हूँ। तो मैंने पहले जो है अच्छे से साफ़ कर लिया था और ये जो मतलब सरसों आती है ना तो बहुत ही ज़्यादा नरम रहती है, तो इसीलिए मैंने बहुत ज़्यादा वेस्ट नहीं निकाला, उसका जो मोटा मोटा पार्ट था वो अलग कर दिया था। इसके बाद अच्छी तरीके से धुल करके दो तीन पानी से और यहाँ पे देखिए इस तरीके से बारीक बारीक मैंने कट कर लिया है। और कट करने के बाद बस इसको कढ़ाई में ढक करके रख देंगे और उसके बाद जो है गैस जला देंगे, फिर जो है स्वाद के अनुसार नमक डाल देंगे और जितना भी पानी इसके अंदर निकलेगा वो सारा जो है हम इसी के अंदर जला देंगे, मतलब निकालना बिल्कुल भी नहीं है। अगर पानी निकाल दो तो फिर जो है इसका स्वाद कम हो जाता है, मतलब इसकी जो गुडनेस होती है वो ख़त्म हो जाती है, कम हो जाती है। और जब अच्छी तरीके से ये भुन जाएगा, सारा पानी ख़त्म हो जाएगा, तो बस लहसुन और हरी मिर्च का तड़का लगा देंगे और हमारा साग बनकर तैयार हो जाएगा। तो ऐसे ही बनता है सरसों का साग, जो सरसों की भुजिया होती है, मतलब भूजी साग होता है वो। और रात के डिनर में आज मैं बना रही हूँ यहाँ लौकी के कोफ्ते। तो इसके लिए एक कच्ची सी लौकी मैंने ले ली है और मैं कोई भी सब्ज़ी जो बनाती हूँ ना घर में, जैसे पनीर हो गया, कोफ्ते हो गए या कोई भी मतलब उस टाइप की सब्ज़ी जो थोड़ी सी रिच होती है, तो उसमें मैं कभी भी काजू वगैरह या मावा वगैरह यूज़ नहीं करती हूँ, क्रीम भी नहीं यूज़ करती हूँ, क्योंकि इतना ज़्यादा हैवी हमारे घर में कोई खाता नहीं है, तो इसीलिए मैं यूज़ नहीं करती हूँ। तो मतलब एक दो बार मैंने ट्राई करके देखा तो वो फिर जो है हम लोगों का जो है ना बिल्कुल सिंपल वाला टेस्ट चढ़ा हुआ है जीभ पे, तो वो इतनी ज़्यादा जो हैवी वाली चीज़ें होती हैं वो हमें समझ में नहीं आती, मतलब हम पेट भर खा ही नहीं पाते हैं उसको। तो इसीलिए मैं बिल्कुल सिंपल तरीके से बनाती हूँ। तो यहाँ पर एक कच्ची लौकी जो है इसको मैंने इस तरीके से छील लिया है और बस अब इसको जो है हम धुल लेंगे और धुलने के बाद इसको हम कद्दूकस कर लेंगे बारीक बारीक।
तो कई लोग जो है लौकी को हल्का सा बॉईल करके तब बनाते हैं, कई लोग जो है इस तरीके से ग्रेट करके बनाते हैं। तो मैं ऐसे ग्रेट करके बनाती हूँ और मैं पानी निचोड़ के फिर बनाती हूँ। जैसे ऐसा होता है ना कि ऐसे ग्रेट करके और इसी के अंदर सारी चीज़ें मिला करके और फिर आप पकौड़ी बना लीजिए और उसको उठा करके आप जो है ग्रेवी बना के उसमें डाल दीजिए। तो मैं वैसा नहीं करती हूँ। मैं क्या करती हूँ, ग्रेट करने के बाद में थोड़ा सा यहाँ पे देखिए मैंने नमक डाला है और इसको थोड़ा सा इस तरीके से मिक्स करके और थोड़ी देर के लिए इसको हम रख देंगे एक साइड में। तो इसमें काफ़ी सारा जो पानी है वो निकल के बाहर आ जाएगा। ऐसा करने से क्या होता है कि हमारे मतलब जो कोफ्ते होते हैं उसके अंदर ज़्यादा बेसन नहीं डालना पड़ता है और स्वाद बहुत अच्छा आता है। तो जैसे अगर आप पानी नहीं निकालते हैं तो आपको बेसन ज़्यादा डालना पड़ेगा और फिर लौकी का स्वाद कम आएगा तो वो उतना अच्छा लगता नहीं है। इसके बाद यहाँ पे देखिए मैंने लौकी एक साइड रख दिया था। फिर यहाँ पे चार टमाटर लिए हैं, एक प्याज है, लहसुन है, अदरक है। तो इन सभी चीज़ों को जो है पेस्ट बनाना है। तो मैंने टमाटर अलग पीस लिए हैं और लहसुन प्याज अलग पीस के रख लिया है। इतनी देर में हमारी जो लौकी थी उसका पानी निचुड़ गया है, मतलब निकल गया है, जितना भी उसको निकालना था उसने छोड़ दिया पानी। तो इसे एक हम यहाँ पे सूती कपड़े में ऐसे डाल लेंगे। आप चाहें तो मुट्ठी में दबा दबा के भी निकाल सकते हैं, उसमें आपको दो तीन बार लगे, दो बार लगेंगे। इसमें अगर जैसे कपड़े में निकालते हैं इस तरीके से, तो इसमें आप एक बार में इस तरीके से निचोड़ लेंगे। तो ये बिल्कुल साफ़ सुथरा कपड़ा है और मैं इसको किचन में ही यूज़ करती हूँ। आप कोई भी साफ़ दुपट्टा या रुमाल ले सकते हैं जो मतलब आप चाहें, या फिर आपको पता है कि वो साफ़ सुथरा है तो आप यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए सारा पानी जो मैंने निचोड़ लिया, इतना सारा पानी निकला है। तो ये पानी जो निकला है इसको आप चाहें तो यूज कर सकते हैं सब्जी की ग्रेवी में, लेकिन मैं यूज़ नहीं करती हूँ, मैं हटा देती हूँ। और ये देखिए सूखा सूखा सा हमारा जो लौकी है वो निकल के तैयार है। तो इसके अंदर मैं यहाँ पे कुछ चीज़ें और डाल रही हूँ। यहाँ पे मैंने डाला थोड़ा सा हल्दी पाउडर कि इसका थोड़ा सा कलर जो है ना निखर के आए। थोड़ा सा हींग डाल दिया है मैंने। और इसके बाद यहाँ पे मैं ये थोड़ा सा सौंफ डाल रही हूँ। हमें जो है कोफ्ते के अंदर सौंफ का टेस्ट बहुत अच्छा लगता है, तो इसलिए मैं इस तरीके से ये जो पकौड़े मैं बनाती हूँ ना इसके अंदर ज़रूर डालती हूँ। फिर मैंने यहाँ पे डाल दिया है बेसन। तो आप देखिए कितना कम क्वांटिटी में मैं बेसन डाल रही हूँ। अगर आप इसका पानी नहीं निकालते हैं तो आपको क्वांटिटी मतलब बेसन ज़्यादा क्वांटिटी में डालना पड़ेगा। फिर उसमें क्या होता है कि बेसन का बहुत टेस्ट आता है तो वो उतना मज़ा नहीं आता। मतलब आपको लगेगा ही नहीं कि आप जो है लौकी के कोफ्ते खा रहे हैं। आपको लगेगा ना कि लौकी की पकौड़ी बनाई है और बस वही उसी की सब्ज़ी बना ली है। तो उतना मतलब आता नहीं है। अगर आपको जैसे पूरा लौकी का ही टेस्ट चाहिए तो आपको इस तरीके से करना पड़ेगा। फिर अच्छी तरीके से इसको हम ऐसे मिक्स कर लेंगे और फिर इसके छोटे-छोटे से हम इस तरीके से मतलब पार्ट डिवाइड कर लेंगे। आप जितने बड़े साइज़ के बनाना चाहते हैं उस तरीके से आप उतने छोटे-छोटे बड़े-बड़े कर सकते हैं। और आप यहाँ पे एक चीज़ और नोटिस कीजिएगा कि इसके अंदर मैंने बेकिंग सोडा बिल्कुल भी नहीं डाला है। तो अगर आप इस तरीके से बनाएंगे ना, जैसे बेसन कम डाल करके, तो आपको डालने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। जैसे अगर आप ज़्यादा बेसन डालते हैं तो फिर आप या तो फिर आप अच्छे तरीके से उसको फेंटिए या तो फिर थोड़ा सा बेकिंग सोडा डालना पड़ता है। लेकिन इस तरीके से जब बनाओ तो बेकिंग सोडा की कोई ज़रूरत ही नहीं पड़ती है। तो बस देखिए सारे पार्ट डिवाइड कर दिए मैंने और इसके बाद जो है फिर इनको उठा के और इस तरीके से हम छोटे-छोटे से देखिए गोला बना लेंगे। ये देखिए, तो आप शेप अपने हिसाब से कर सकते हैं, छोटा बड़ा लंबा जैसा बनाना चाहें। तो ये देखिए जैसे मलाई कोफ्ता नहीं बनता है उस तरीके से भी आप ऐसे बना सकते हैं। तो जैसा आपको शेप पसंद हो आप इस तरीके से कर सकते हैं। इधर मैंने तेल रख दिया था गर्म होने के लिए। तेल हमारा गर्म है और तेल ध्यान ये रखना है कि बहुत ज़्यादा गर्म नहीं होना चाहिए, ना ही बहुत ज़्यादा धीमा होना चाहिए। थोड़ा मीडियम पे ही गर्म रखिए, क्योंकि अगर ज़्यादा तेज़ होगा तो ऊपर से जल जाएंगे, अंदर कच्चे रह जाएंगे। तो इनको मीडियम पे ही हमें तेल में डाल देना है। थोड़ी देर इसको पकने देंगे, तुरंत नहीं हिलाना है वरना फिर जो है ये ख़राब हो जाएंगे, इनकी शेप ख़राब हो जाएगी। थोड़ी देर बाद इसको धीरे से हम थोड़ा सा हिला देंगे, क्योंकि तेल हमारा मतलब कम है कढ़ाई में, बहुत ज़्यादा नहीं है। जैसे जब ज़्यादा तेल होता है तो उसमें ये पूरा अंदर तक डूब जाते हैं तो वो अच्छे से पक जाते हैं। कोई बात नहीं, इनको बस हम थोड़ा सा ऐसे हिलाते रहेंगे और एक बार जब पलट देंगे तो ये इस तरीके से हिलाते रहिए तो ये चारों तरफ से अच्छे तरीके से पक जाएंगे। ये देखिए, बस इसको अब जो है एक बर्तन में निकाल लेंगे। ये हमारे जो कोफ्ते के बॉल्स हैं ये बिल्कुल रेडी हैं। और आप एक बार इस तरीके से बना के देखिएगा, यकीन मानिए आपको बहुत पसंद आएंगे और स्वाद तो इतना अच्छा आता है कि क्या बताऊं मैं। और ये देखिए, तो बॉल्स हमारी रेडी हो गई हैं। अब चलिए इसकी ग्रेवी बना लेते हैं। तो ये जो बचा हुआ तेल था इसी के अंदर मैंने जीरा डाल दिया है और ये प्याज लहसुन अदरक का पेस्ट है जिसके अंदर मैंने डाल दिया है एक चम्मच हल्दी पाउडर, दो चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच गरम मसाला पाउडर और एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर। तो जो हमारे बेसिक मसाले किचन के होते हैं वही मैंने डाले हैं, कुछ भी अलग से नहीं डाला है। और बस अब हमें मसाले को अच्छी तरीके से भूनना है। और आपने एक चीज़ और नोटिस किया होगा कि मैंने कोफ्ते के जो मतलब पिट्ठी बनाई थी उसके अंदर नमक नहीं डाला था। तो नमक डालने की ज़रूरत नहीं पड़ती है, क्योंकि हम पहले से नमक डाल के रखते हैं ना पानी निकलने के लिए। तो अगर आप अलग से नमक डाल देंगे तो वो नमक बहुत ज़्यादा हो जाएगा, फिर अच्छा टेस्ट नहीं आएगा। तो इसीलिए आप चख लें, अगर आपको लगता है कि नमक डालना चाहिए तो आप डाल दीजिएगा। फ़िलहाल यहाँ जो ग्रेवी मैं बना रही हूँ इसके अंदर मैंने नमक डाल दिया है, स्वाद के अनुसार जितना हमें चाहिए उतना।
यहाँ पे देखिए मसाले को मैंने थोड़ा सा ढक दिया था क्योंकि जब मसाला डालो ना तो बहुत तेज़ छटकने लगता है इधर उधर। तो ढकने से क्या होता है कि तेल वगैरह जो छींटे होती हैं वो बाहर नहीं जाती हैं, वो प्लेट के अंदर ही रह जाती हैं। तो यहाँ पे हमारा मसाला अच्छी तरीके से भुन गया है, बहुत अच्छी सी खुशबू आ रही है और कलर तो आप देख ही सकते हैं। अब यहाँ पे हम डाल देंगे टमाटर की प्यूरी जो हमने बना के रखी है। तो जब भी आप जैसे कोफ्ते वगैरह की ग्रेवी बनाते हैं ना तो उसमें आप टमाटर को पीस के यूज कीजिए और हो सके तो उसका छिलका उतार लीजिए। अगर जैसे आप पीस के नहीं डालते हैं तो आप छिलका उतार के फिर डालिए। तो इससे हमारी ग्रेवी जो बहुत ही स्मूथ बनती है और आप खुद ही देखिए कि कितनी बढ़िया सी मतलब इसकी ग्रेवी लग रही है। बिल्कुल भी ऐसा नहीं लग रहा है कि इसमें जो है हमने और ये जो ग्रेवी की थिकनेस है ना, इसको बढ़ाने के लिए बहुत लोग जो है इसके अंदर काजू वगैरह डाल लेते हैं या क्रीम व्रीम डाल देते हैं। तो मैं नहीं डालती हूँ, मैंने आपको पहले भी बताया कि हमारे घर में पसंद नहीं करते हैं। तो जैसे आप टमाटर को पीस के डालेंगे ना तो इसकी ग्रेवी थोड़ी सी अच्छी बनेगी, थोड़ी सी थिक रहेगी। बस यहाँ पे थोड़ा सा पानी आपको अपने हिसाब से डाल लेना है कि आप पतला खाना चाहते हैं या थोड़ा सा गाढ़ा खाना चाहते हैं। और इसको हम उबलने देंगे। तो जब एक दो उबाल इसके अंदर आ जाएगा ना, उसके बाद जो हमने बॉल्स बना के रखी थी ये डाल देंगे। तो जैसे आप इस तरीके से गोल गोल बॉल्स बनाओ ना तो ये थोड़ा सा लुक वाइज भी अच्छी लगती हैं और खाने में तो अच्छी लगती ही हैं। बस मैंने डाल दिया है। अब इसको जो है इसके साथ हम उबलने देंगे और तब तक उबाल लीजिएगा जब तक आपकी ग्रेवी थोड़ी आपके हिसाब से थिक नहीं हो जाती है तब तक। इसको जो है मैं दूसरे गैस पे शिफ्ट कर दे रही हूँ और इधर मैं फटाफट से रोटियाँ बना ले रही हूँ। चावल मैंने पहले ही बना लिया था। तो बस हमारा जो डिनर है वो बनकर हो जाएगा तैयार। और दोपहर में मैंने आपको दिखाया ही कि मैंने जो है सरसों का साग बनाया था तो वो भी है। और ये हमारे बढ़िया लाजवाब से नरम मुलायम कोफ्ते जो है तैयार हो गए हैं। इस टाइम पे आप चाहें तो क्रीम वगैरह यहाँ पे इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन मैं नहीं कर रही हूँ। बस अब इसमें जो है मैं थोड़ी सी धनिया पत्ती डालूँगी। बस हमारा जो कोफ्ता है वो बनकर तैयार हो गया है। तो फ्रेंड्स, अगर आप लोगों को ये रेसिपी पसंद आती है तो मेरे कहने पे आप लोग एक बार इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आप लोगों को बहुत अच्छी लगेगी खाने में। और यहाँ पे धनिया की पत्ती भी काट के रख ली थी तो ये भी मैंने इसके अंदर डाल दिया है। और बस अब अच्छी तरीके से मिला देंगे। तो देखिए हमारी जो रेसिपी है कितनी बढ़िया देखने में लुक वाइज अच्छी लग रही है। तो बस गैस मैंने बंद कर दिया है और ये बिल्कुल खाने के लिए तैयार है। आप देखिए कितना बढ़िया लग रहा है। और ये मैंने जो साग बनाया था सरसों का, ये भी है, तो थोड़ा-थोड़ा सा खाएंगे, मतलब ये भी थोड़ा सा ले लेंगे, अच्छा रहता है। और, और ये देखिए जब थोड़ा सा सब्ज़ी मतलब ठंडी हो जाती है ना तो ग्रेवी गाढ़ी हो ही जाती किसी भी चीज़ की हो, तो इसीलिए मैंने थोड़ा सा इसको पतला ही रखा था। अभी देखिए बिल्कुल परफेक्ट हो गया है। और फाइनली यहाँ पर मैंने लगा ली है प्लेट और आप देखिए कितना बढ़िया लग रहा है, मतलब बहुत अच्छा स्वाद आता है। इस तरीके से कोफ्ते बनाओ ना तो मन भर जाता है खा करके। और ये मैंने थाली लगा ली है। तो फ्रेंड्स आइए आप लोग भी डिनर कर लीजिए। बहुत सिंपल थाली है लेकिन बहुत स्वादिष्ट है। तो चलिए फ्रेंड्स मिलते हैं आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ, एक नए ब्लॉग के साथ, एक नए दिन के साथ। Thank you for watching, bye bye.